हेलो डियर सब्सक्राइबर्स, मैं हूं आपकी दोस्त और स्वागत करती हूं आपका बेस्ट केयर ऑफ़ प्रेगनेंसी में, जहां हम बातें करते हैं प्रेगनेंसी से रिलेटेड सभी प्रॉब्लम्स की, उनके सॉल्यूशंस की और साथ ही मैं भी अपने प्रेगनेंसी एक्सपीरियंस आप लोग के साथ शेयर करती हूँ। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि IMPLANTATION BLEEDING के दौरान जो आपके शरीर में बदलाव आते हैं, जो चेंजेस आपको फील होने शुरू हो जाते हैं, जो कि बताते हैं कि आपका सफल इम्प्लांटेशन हो गया है, आपने कंसीव कर लिया है सक्सेसफुली। ये सारे सिम्टम्स जो होते हैं, अगर आप इनको नोटिस करेंगे तो आप डेफिनेटली समझ जाएंगे कि हाँ, आपका सफल इम्प्लांटेशन हो चुका है। और ये सारे जो चेंजेस हैं ये आपको आपकी IMPLANTATION BLEEDING से, जिस दिन आपकी IMPLANTATION BLEEDING शुरू होती है उससे एक हफ्ते के अंदर ही ये सिम्टम्स दिखाई देने लगते हैं। मतलब कि आपको प्रेगनेंसी टेस्ट करना भी नहीं पड़ेगा, उससे पहले ही आपको ये सिम्टम्स आने लगेंगे कि आपको खुद लगेगा कि ये मेरे साथ पहले तो होता नहीं था, ये मेरे साथ अब हो रहा है। आप खुद धीरे धीरे समझने लगेंगे कि हाँ, आपकी प्रेगनेंसी है। क्योंकि अगर मैं अपने एक्सपीरियंस की बात करूं, जैसा कि मैं अपने वीडियो की शुरुआत में ही कहती हूँ कि मैं आप लोगों के साथ अपने भी एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ, तो अगर मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँ तो जब मेरा टाइम था, जब मेरे मैंने IMPLANTATION BLEEDING जब मेरी हुई थी, मैं मैंने अपने IMPLANTATION BLEEDING का आपके साथ वीडियो भी शेयर किया है, जिसमें मैंने आपको अपनी माई IMPLANTATION BLEEDING स्टोरी भी आपको बताई है। तो जब मेरी IMPLANTATION BLEEDING हुई थी उसके एक हफ्ते के अंदर ही मुझे सारे सिम्टम्स फील होने लगे थे। इवन मुझे प्रेगनेंसी टेस्ट करने से पहले ही कंफर्म हो गया था कि यस I am pregnant, क्योंकि वो सारे सिम्टम्स फर्स्ट टाइम मुझे ऐसे फील हो रहे थे जो कि इससे पहले कभी नहीं हुए थे। तो मुझे कहीं ना कहीं श्योरिटी हो गई थी। तो अगर आप भी प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रहे हैं तो आपको भी डेफिनेटली ये सिम्टम्स ज़रूर फील होंगे, बस आपको नोटिस करने की ज़रूरत है, आपको थोड़ा सा ध्यान देने की इन पे ज़रूरत होती है। तो चलिए हम वो वीडियो बताने जा रहे हैं, वो I am so sorry, चलिए मैं आपको वो सिम्टम्स बताने जा रही हूँ। और उसको बताने से पहले मैं एक बात और कहना चाहूँगी कि अगर आप लोग मुझसे पर्सनली कोई क्वेश्चन करना चाहते हैं जो आप वीडियो के नीचे कमेंट करके नहीं पूछ सकते हैं, तो उसके लिए मैं आपको अपना इंस्टाग्राम हैंडल आपको वीडियो के लास्ट में मिल जाएगा, आप मुझे वहाँ फॉलो कर सकते हैं, मुझे वहाँ कमेंट कर सकते हैं, मैं डेफिनेटली रिप्लाई करूँगी। और अगर आप कर सकते हैं तो आप वीडियो के नीचे भी कमेंट करिए, मैं वहाँ भी रिप्लाई करती ही हूँ सबका। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर पसंद है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। तो जब आपकी IMPLANTATION BLEEDING शुरू हो जाती है, जो कि चार से पाँच दिन, मोस्टली एक हफ्ता तक रहती है, इतना टाइम तो रहता ही है। कई लोगों की तीन दिन में, चार दिन में ही ओवर हो जाती है, कुछ लोगों का पाँच से छः दिन भी चलता है। तो जब आपकी IMPLANTATION BLEEDING शुरू हो जाती है तो वो तो आपकी स्पॉटिंग होती ही है, ये तो IMPLANTATION BLEEDING का एक बहुत बड़ा सिम्टम है ही। लेकिन इस दौरान जो आपके शरीर में जो चेंजेस, बदलाव जो आपको फील होते हैं, जो कि हार्मोन्स की वजह से होते हैं, क्योंकि वो प्रेगनेंसी हार्मोन्स जो होते हैं वो धीरे धीरे आपके शरीर में बढ़ना शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से आपको वो चेंजेस समझ में आने लगते हैं। अब वो चेंजेस क्या होते हैं? लाइक आपको जब आपकी शुरुआत होगी, जब आप कंसीव कर लेंगी, जब आपका सफल इम्प्लांटेशन हो जाएगा, उसके बाद आपको कुछ चक्कर जैसे फील होने लगेंगे। आपको लगेगा कि आपको चक्कर आ रहा है, वीकनेस लग रही है, आप बिल्कुल हेल्दी हैं, आपको कुछ नहीं हुआ है, लेकिन वो हार्मोन्स हैं जिसकी वजह से आपको लगेगा कि आपको वीकनेस हो रही है, आपके पैरों में दर्द हो रहा है, थकान सी हो रही है, आपकी कमर में दर्द हो रहा है और आपको उल्टी जैसा नौज़िया लग रहा है, जिसे कहते हैं नौज़िया, उल्टी जैसा लगना है, आती है, ऐसा लगेगा कि आएगी बट आती नहीं है, उसे नौज़िया कहते हैं। तो आपको लगेगा कि नौज़िया लगेगा, लगना शुरू हो जाएगा और इसके अलावा आपके सर सर में दर्द हो जाएगा, आपको जल्दी जल्दी फ्रीक्वेंट यूरिनेशन होने लगेगा, आपको जल्दी जल्दी यूरिन करने जाना पड़ेगा। उसके बाद आपके ब्रेस्ट में भी टेंडरनेस हो जाएगी, ब्रेस्ट में आपके पेन शुरू हो जाएगा, एक एक सेंसेशन सी होगी आपके ब्रेस्ट में जो आपको खुद ही फील होनी शुरू हो जाएगी। आपको खाने पीने की चीज़ें जो कि अभी तक आप खुशी खुशी खा लेते थे, अब आपको उनसे भी स्मेल आने लगेगी। हो सकता है आपको आपकी रोटी से स्मेल आने लगे, आपको वो खाने का मन ना करे, आपको दूध की स्मेल अच्छी ना लगे, प्याज लहसुन की स्मेल अच्छी ना लगे। तो ये सब चीज़ें होती हैं जो बताने लगती हैं कि हाँ आपका सफल इम्प्लांटेशन हो गया। इनमें से कुछ लक्षण होते हैं जो मतलब कुछ महिलाओं में इनमें से सारे लक्षण दिखाई देते हैं, लेकिन कुछ में सारे नहीं दिखाई देते। लाइक नौजिया आपको लग रहा है, आपको थकान लग रही है, आपके ब्रेस्ट में पेन हो रहा है, कुछ लोगों को स्मेल भी समझ में आने लगती है। तो कुछ लोगों में सारे लक्षण दिखाई देते हैं, लेकिन कुछ लोगों में तीन से चार ही लक्षण दिखते हैं और कुछ लोगों में कोई भी लक्षण नहीं दिखते। क्योंकि मेरे पास ऐसे भी कमेंट्स आए हैं कि मैम हमारी IMPLANTATION BLEEDING हो रही बट हमारा कोई प्रेगनेंसी सिम्टम्स नहीं है, हमें कोई भी सिम्टम्स नज़र नहीं आ रहे, सिम्टम्स नहीं नज़र आ रहे, इट्स ओके, कोई ऐसा ज़रूरी नहीं है, सबकी प्रेगनेंसी अलग अलग होती है। जो मेरी प्रेगनेंसी थी वो आपकी हो ऐसा ज़रूरी नहीं है, जो आपकी है, है वो किसी अगले की हो अभी ऐसा ज़रूरी नहीं है। हर प्रेगनेंसी अलग अलग होती है, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है आपको सिम्टम दिखाई दे। अगर आपकी IMPLANTATION BLEEDING हो रही है और टेस्ट करते हैं आपको पॉजिटिव आ जाता है तो वो कोई टेंशन वाली बात नहीं होती है। लेकिन मोस्टली ऐसा होता है अस्सी परसेंट महिलाओं में कि सिम्टम्स दिखने लगते हैं और वो सिम्टम्स प्रेगनेंसी टेस्ट करने से पहले ही समझ में आने लगते हैं। प्रेगनेंसी टेस्ट के लिए तो आपको एटलीस्ट आठ से दस दिन का वेट करना पड़ता है, बट ये सिम्टम्स हैं जो इससे पहले ही बता देते हैं कि yes you are pregnant and आपने आपका सफल इम्प्लांटेशन हो गया एंड आपने सक्सेसफुली कंसीव कर लिया, तो ये सारे सिम्टम्स बताने लगते हैं। बट आपको केयरफुली नोटिस करने की ज़रूरत होती है कि आपको क्या क्या सिम्टम्स फील हो रहे हैं। तो मैंने ये जो सिम्टम्स बताए ये बहुत सटीक सिम्टम्स हैं और ये हंड्रेड परसेंट एट्टी परसेंट महिलाओं को लगते ही लगते हैं। नौज़िया लगता ही है, सबको लगता है, फ्रीक्वेंट यूरिनेशन आती है, जल्दी जल्दी यूरिन करने जाना ही पड़ता है, आपके ब्रेस्ट में टेंडरनेस आती ही है। ये जो ऐसे लक्षण हैं जो लगभग सभी महिलाओं में आते ही हैं।
बस आपको ज़रूरत होती है ध्यान देने की। तो ये सारे लक्षण जो मैंने बताए ये बहुत ज़्यादा कॉमन हैं और लगभग सभी में होते हैं। एंड आई होप कि अगर आपकी IMPLANTATION BLEEDING हो रही है या आप प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रही हैं तो आप इन बातों का ध्यान ज़रूर रखेंगी ताकि आप भी आराम से समझ सकें जो आपके साथ हो रहा है, क्योंकि बहुत सारे लोग परेशान हो जाते हैं, वो समझ क्योंकि वो ध्यान नहीं देते तो वो हड़बड़ा जाते हैं कि मेरे साथ क्या हो रहा है। लेकिन अगर आप आराम से शांति से पेशेंटली काम लेंगी तो आप समझ पाएंगी कि हाँ आपका सफल इम्प्लांटेशन हो चुका है। ठीक है, ये था हमारा आज का वीडियो। कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप हमारे चैनल से नए आए हैं, नए जुड़े हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसे बहुत सारे हेल्पफुल वीडियोस हमारे चैनल पे अपलोड होते हैं। तो चलिए हम मिलेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, stay happy, stay healthy, see you soon. Hello.